Hello traders and welcome to the studio members. आज किसी भी तरह का कोई भी Trade Execution अपना नहीं है। ऑर्डर बुक जब आप देखोगे तो पूरी तरह से ब्लैंक ऑर्डर बुक है एंड पोजीशन को रिफ्रेश कर लेते हैं एंड पोजीशन बुक भी पूरी तरह से ब्लैंक है। सो Trade एग्जीक्यूट नहीं करने के पीछे का रीज़न ये है कि मॉर्निंग में किसी भी तरह से हमें नहीं लग रहा था कि प्राइस में आज किस तरह का मूव होगा। साइडवे मूवमेंट हमें मॉर्निंग से ही लग रही थी कि आज स्टॉक साइडवे मूव में ही रहेगा। निफ्टी के अंदर भी मॉर्निंग में जिस तरह के मूव हुए, सिर्फ पचास रुपये के अंदर ही पूरा निफ्टी घूमता रहेगा। ये मूव हुआ ना मॉर्निंग में, ये वाला मूव हो गया, फिर प्राइस एक रेजिस्टेंस से सीधे सपोर्ट पर आ गया और पूरे दिन देखिए इसने एक तरह से हम यही मान करके चलते हैं कि निफ्टी में भी आज जिन्होंने Trade एग्जीक्यूट किए होंगे लॉस ही लिया होगा अगर ज़्यादा देर तक उन्होंने होल्ड किया। इसके अलावा पूरी मार्केट में कोई बहुत बड़ा मूव हमको नहीं नज़र आ रहा था, समझ नहीं आ रहा था, हमें खुद से कॉन्फिडेंस नहीं हो रहा था, जिस वजह से कोई भी Trade एग्जीक्यूट नहीं हुआ। एंड इसके बाद में जो लॉजिकली रीज़न है, वित्त मंत्रालय की तरफ से इकोनॉमिक इवेंट था आज के दिन में, सो बजट वगैरह को लेकर के, जिस वजह से हमें ऐसा लग रहा था कि कोई बड़ा मूव एक्सपेक्ट नहीं कर पा रहे थे हम, सो इस वजह से कोई भी Trade एग्जीक्यूट नहीं हुआ। दूसरा, आज का हमारा जो मेन टॉपिक है, एक Trade अगर हमें एग्जीक्यूट करना है, अब मान के चलिए हमें कल अगर कोई Trade एग्जीक्यूट करना है तो एक दिन पहले कौन कौन से प्रोसेस हैं जो कि कंप्लीट करने होंगे। स्टॉक सेलेक्ट हम किस तरह से करेंगे, उसको एनालाइज कैसे करेंगे, उसका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कैसे निकालेंगे, किस जगह पर Trade एग्जीक्यूट करेंगे, किस दिशा में हमें Trade एग्जीक्यूट करना है, ये सारी चीज़ें हमारे पास होनी चाहिए अगर नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में आपको रिलैक्स होकर के बैठना है। ये एक तरीका होता है। वीडियो अगर थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगता है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा एंड अगर चैनल पर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। स्टॉक सिलेक्शन सबसे पहला प्रोसेस होगा जिसको कि हमें कंप्लीट करना है। एंड डेरिवेटिव्स को अगर Trade करना है तो उसमें सिलेक्शन का कोई प्रोसेस होगा ही नहीं, वो तो निफ्टी को Trade करो या बैंक निफ्टी को, दो ही चार्ट्स हैं, आप उसको Trade करो। और बेसिकली हम जो प्रीफर करते हैं स्टॉक्स को Trade करना सबसे बेहतर होता है। आज एक स्टॉक आपके लेवल पर नहीं है, दूसरे दिन होगा, तीसरे दिन अगर वो नहीं है तो कोई दूसरा स्टॉक आपके लेवल पर मिल जाएगा। निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या है कि वही एक चार्ट है, लेवल पर कम आएगा, Trade हमें रोज़ करना है तो लॉसेज होने के चांसेस वहाँ पर हमें ज़्यादा देखते हैं। स्टॉक्स में क्या है कि हमारा एक स्टॉक आज हमारे लेवल पर नहीं है, देख लें दूसरा स्टॉक, ढाई सौ स्टॉक्स हो जाएंगे ना, ढाई सौ से प्लस स्टॉक होंगे, एफ एन ओ और निफ्टी फिफ्टी के स्टॉक्स को मिला देंगे, कोई ना कोई स्टॉक्स तो हमारे क्राइटेरिया को फुलफिल कर देगा जिस पे कि हम पूरे कॉन्फिडेंस के साथ बैठे रहेंगे पूरे दिन Trade एग्जीक्यूट करने के लिए। तो इसलिए सबसे पहला स्टॉक सिलेक्शन। स्टॉक सेलेक्ट करने के लिए एक बात, एक चीज़ अपने मन में बैठा लीजिए कि कौन सा स्टॉक हमें Trade करना होगा। बहुत सारे तरीके होते हैं, बहुत सारे तरीके स्टॉक्स को एक दिन पहले सेलेक्ट करने के। सिंपल वे में जैसे कि ये तो ट्रेडिशनली हम बोल सकते हैं बहुत पुराना सिस्टम है, आप टॉप गेनर टॉप लूजर को उठा लो, इसके ऊपर हम फिलहाल काम नहीं करते, लेकिन स्टॉक्स को सिलेक्ट करने का तरीका तो ये भी है। सबसे ज़्यादा वॉल्यूम आज जिस स्टॉक के अंदर Trade हुई है वो उठा लो आप। आप एक सेक्टर को उठाओ, देख लो कि पूरे दिन में कौन सा, जितने भी सेक्टर्स हैं अपने इंडिया के अंदर, उन सेक्टर्स में से टॉप गेनर सेक्टर कौन सा है, टॉप गेनर सेक्टर्स में से जो सबसे हाई के ऊपर आपका स्टॉक पड़ा हुआ है, मेरे पास मान लीजिए मेटल सेक्टर, तो मेटल सेक्टर आज का टॉप गेनर है। जस्ट इमेजिन मेटल सेक्टर हमारा आज का टॉप गेनर है। तो मेटल सेक्टर में इतने सारे स्टॉक हैं, ये भी ऊपर की तरफ गया है, ये भी ऊपर की तरफ गया है, ये भी ऊपर की तरफ गया है, एंड एक स्टॉक मेटल सेक्टर के अंदर का ऐसा है जो कि ज़्यादा नहीं चला, थोड़ा सा ही चला है। तो जब हम ये देख रहे हैं कि मेटल सेक्टर में अगर ये तीन स्टॉक, जस्ट फॉर एग्जांपल, अगर ये तीन स्टॉक ऊपर की तरफ गए हैं तो ये एक अकेला ऐसा क्यों है जो कि ऊपर की तरफ नहीं भागा? क्या ये प्रोबेबिलिटीज़ हैं कि अगर मार्केट की कंडीशन कल भी सही रहे तो जो स्टॉक आज नहीं चला सबसे पहले ये स्टॉक ऊपर की तरफ भागेगा, है ना, यही स्टॉक सबसे पहले ऊपर की तरफ भागेगा। इस तरह से हम लोग स्टॉक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। ये हिंट हम दे रहे हैं आपको छोटी छोटी, है ना। इसके ऊपर जब हम लोग काम करने के लिए जाते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जिसको कि कंप्लीट करना पड़ता है, लेकिन ये है अगर इसको कंप्लीट कर लिया तो फिर अगले दिन ट्रेड को लेकर के कोई आपके अंदर कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। आप सोचो कि अरे काम कैसे करें, ट्रेंड किस तरह से डिसाइड करें, ये करें वो करें, सब कैसे करें, एंट्री कहाँ पर होगी, स्टॉप लॉस, मतलब कुछ भी नहीं करना है। उसमें से जो सिंपल सा हम तरीका आपको बता रहे हैं क्या करना है, वॉल्यूम्स को सबसे पहले जो हम प्रीफर करते हैं वॉल्यूम्स। इसमें वॉल्यूम्स हम कैसे देखते हैं, जो आज का सेटअप होगा जिसके अकॉर्डिंग आप निकालोगे, तो इसमें सबसे पहली जो वॉल्यूम होगी वो कम होगी, सेकंड वॉल्यूम जो होगी वो ज़्यादा होगी। इस फॉर्मेट को जो हम रखते हैं वो वीएसए के अंदर रखते हैं। वीएसए में क्यों, देखिए कल भी हमने इस चीज़ को बताया था कि वॉल्यूम कम है और प्राइस का मूवमेंट ज़्यादा है। नेक्स्ट है क्या हुआ, वॉल्यूम ज़्यादा है और प्राइस का मूवमेंट कम है। क्या यहाँ से हमें डाइवर्जन शो नहीं हो रहे हैं? हम क्या करते हैं, लो एंड हाई मार्क कर लेते हैं। सबसे पहला तरीका ये होता है, हम लोग low and low and high mark करते हैं। इसके बाद में प्राइस अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट मारेगा तो हम लोग बाई साइड की तरफ Trade एग्जीक्यूट करेंगे, या फिर नीचे की तरफ अगर इस ब्रेकआउट मारेगा तो फिर नीचे की तरफ Trade एग्जीक्यूट कर देंगे। पहली चीज़, कोई ज़्यादा एनालिसिस नहीं करनी है, सिर्फ ब्रेकआउट। पहली चीज़ ज़्यादा एनालिसिस नहीं करनी है, डे पहली चीज़ पहली चीज़ ज़्यादा एनालिसिस नहीं करनी है। जैसे ही प्राइस ब्रेकआउट मारेगा आप अपनी एंट्री के कंफर्मेशन लोगे और Trade एग्जीक्यूट करोगे। इसके बाद में सेकंड आता है वॉल्यूम, इसमें भी पहले दिन की कम होती है एंड सेकंड डे की ज़्यादा होगी अगर हम कंपेयर करेंगे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। एंड यहाँ पर भी मदर कैंडल ही होती है, बट इसमें जब हम एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं तो हमें मालूम होता है कि नेक्स्ट डे फिर हमें करना क्या है। क्या हम बाई साइड की तरफ ही अपना Trade एग्जीक्यूट करेंगे या फिर सेल साइड की तरफ करेंगे। ब्रेक इन साइड भी अगर हमें करना होता है, जैसे कि मान लीजिए हमें करना है बाहर की बाहर की दिशा में Trade करना है ऊपर की तरफ, तो एक दिन पहले हम ये डिसाइड कर लेंगे प्रीवियस कैंडल्स को रीड करते हुए, कैंडल से कैंडल को जब हम लोग अटैच करते हैं, इसे मालूम है कि हमें बाई करना है या दूसरे में हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है, तो फिर हम देख अगले दिन फिर हम बाई नहीं करेंगे, ये बाई हमारी कैंसिल हो जाएगी, फिर हम नेक्स्ट डे फिर हम नेक्स्ट डे शॉर्ट सेलिंग करेंगे। इसके अलावा इसके अलावा ब्रेक इन साइड को किस तरह से Trade किया जाता है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि प्राइस ब्रेकआउट नहीं मारेगा, वो एक रेंज के अंदर ही घूमेगा, इस तरह से सपोर्ट और यहाँ से अप साइड की तरफ चला जाएगा, या फिर रेजिस्टेंस और यहाँ से फिर ये नीचे की तरफ गिर जाएगा। इसको बोलते हैं ब्रेक इन साइड की तरफ Trade एग्जीक्यूट करना, एक रेंज के अंदर ही Trade एग्जीक्यूट करना। तो ये तो फिलहाल काफ़ी डीप में जाना पड़ेगा समझाने के लिए। एंड अभी सिंपल वे में हम लोग ये सिस्टम अगर हम समझाएंगे तो काफ़ी टाइम लग जाता है। सो ये सिस्टम अगर हम समझाने जाएंगे तो इसमें बहुत सारा टाइम जाता है। क्लास वगैरह में भी जब डिस्कशन होता है तो तीन, दो दो तीन तीन सेशन इसके ऊपर चले जाते हैं। तो अभी फ़िलहाल उतना तो टाइम अपने पास नहीं है। सिंपल आप ये समझो कि सिर्फ ब्रेकआउट की तरफ Trade कैसे किस तरह से एग्जीक्यूट करना होगा, या फिर इस तरह से नीचे की दिशा में Trade कैसे एग्जीक्यूट करना। ब्रेक इनसाइड छोड़ दीजिए एंड यहाँ से जो डायरेक्शंस होते हैं उसको हम लोग छोड़ देंगे। ओके, तो सबसे पहली चीज़ स्टॉक सिलेक्शंस थी। स्टॉक सिलेक्शन के लिए क्राइटेरिया हमारा ये होगा। इसके लिए अगर आप चाहो तो स्कैनर बना सकते हो कि वॉल्यूम प्रीवियस डे से ज़्यादा होनी चाहिए मदर कैंडल जो भी है, या फिर एक एक करके आप स्टॉक्स को निकालो और देखो कि ये वाला फॉर्मेशन किस स्टॉक के अंदर फॉर्म हुई है। क्योंकि हम ये मान के चलते हैं कि जो भी लोग ये वीडियो देखते हैं, मेरी वीडियो जो भी देखते हैं, वो थोड़े से एक्सपीरियंस ट्रेडर हैं। क्योंकि जिस तरह से चीज़ें हम समझा रहे हैं, जो भी कंटेंट हम आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं ना, ये अगर दो दिन या तीन दिन का लड़का है, अगर दो तीन दिन आपको हुए ना तो हो सकता है कि आपके सर के ऊपर से चला जाए। लॉस करोगे, इधर उधर से जब धक्के पड़ेंगे, मार खाओगे आप ना, तब फिर ये सारी चीज़ आपको लगेगा कि नहीं ये भी समझने वाली चीज़ें होती है, तब फिर मन लगेगा। वरना शुरू में मालूम है क्या लगता है, ये तो बड़ा हार्ड है, ये कैसे होगा, ये मार्केट नहीं होती है। मार्केट तो चुटकी बजाने का काम है, तुरंत ख़त्म होती है। तो इसलिए हम बोले अगर दो तीन दिन हुए हैं ना आपको मार्केट में, तो ये सारी चीज़ें आपके पल्ले नहीं पड़ेंगी, इसको ये सब आपके सर के ऊपर से चली जाएंगी। नुकसान करोगे, लॉस करोगे, रोओगे, गाओगे, उसके बाद में पता चलेगा नहीं ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं अगर हम Trade एग्जीक्यूट करना चाहते हैं या Trade एग्जीक्यूट करने के फील्ड में हम लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, मार्केट की फील्ड में या ट्रेडिंग में हम लोग आगे बढ़ना चाह रहे हैं, तब फिर आप इन सारी चीज़ों को समझने में अपना प्रेशर डालोगे, उसके ऊपर कंसंट्रेट करो, कोशिश करिए। नहीं समझ में आ रहा है तो दो बार तीन बार वीडियो को देखो, लेकिन अगर एक बार ये समझ में आ गया ना तो आपको कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। स्टॉक सिलेक्शन के बाद में जो सेकंड पॉइंट आता है हमारा, वो होता है लेवल्स। लेवल्स किस तरह से ड्रॉ होंगे। लेवल्स अगर हमें ड्रॉ करने हैं तो दो टाइम फ्रेम्स के ऊपर हम लोग अपने higher and lower time frame, ये दो तरह से हम लोग इसके अंदर अपने लेवल निकालेंगे। अब लेवल कैसे निकालेंगे, सिंपल है, जो मदर कैंडल हमारी होगी ना, हम लोग जस्ट इसका हाई मार्क कर लेते हैं, यही हमारा लेवल है, हमें इसके पास से Trade एग्जीक्यूट करना है। बस ये याद रखना कि ये वाले जो पॉइंट्स होंगे ना, इसके पास से ही Trade एग्जीक्यूट करना, इसके दूर नहीं कि प्राइस यहाँ पर है, आपको लगा कि प्राइस ऊपर निकल जाएगा, आपने Trade मार दिया, आपको लगा कि प्राइस नीचे निकल जाएगा, आपने Trade मार दिया, ऐसा नहीं है। Trade अगर एग्जीक्यूट करना है तो इस लाइन के पास से ही Trade एग्जीक्यूट करना, जहां पर आपको लेवल ड्रॉ करना हम बता रहे हैं, इसी जगह से Trade एग्जीक्यूट करना एंड वॉल्यूम्स अपनी यही रहेंगे। तो लेवल्स जस्ट हमारा प्रीवियस टू प्रीवियस डे का हाई और प्रीवियस टू प्रीवियस डे का लो, ये हम लोग मार्क करेंगे, यहाँ से Trade एग्जीक्यूट करेंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर जाएंगे तो सेम लेवल अपने ट्रांजिट हो जाते हैं लोअर टाइम फ्रेम के ऊपर, इसी के पास में हो सकता है दो चार पैसे, दस पैसे, एक दो रुपये ऊपर नीचे हो जाए तो वो चलता है, उतना हम लोग बफर भी लेकर के चलते हैं। इसके बाद में आता है रीडिंग। रीडिंग के बाद में आपका एंट्री, स्टॉप लॉस और टारगेट आ जाएगा। अब अब रीडिंग करनी है तो कैसे करेंगे? देखिए, कोई एक स्टॉक है जो कि नीचे की तरफ गिर रहा है, आते आते इसने क्या किया ना, ये अप साइड की तरफ जाने लगा एंड यहाँ पर इसने एक मदर कैंडल का फॉर्मेट बना दिया, जस्ट फॉर एग्जांपल इसको समझने की कोशिश। अब इस जगह पर वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हुई हैं, बट सिंपल वे में आप देखो कि प्राइस कर क्या रहा है, मतलब ये तो चलिए हमको समझ में आ गया, बट इसके बाद में फिर हो क्या रहा है, किस तरह से प्राइस यहाँ से अप साइड या फिर डाउन साइड के मूवमेंट्स दिखा रहा है। आप कैंडल से कैंडल्स को मिलाओ, जैसे कि ये वो कैंडल है जिसने हमारी प्रीवियस कैंडल का लो ब्रेक किया, एक ये वाली कैंडल बन गई एंड सेकंड हमारी ये वाली कैंडल फॉर्म हो गई। इसके बाद में देखिए क्या हुआ है कि प्राइस हमारा ऊपर की तरफ तो गया है, मतलब लास्ट कैंडल का हाई इसने ब्रेक किया है यहाँ से, समझ पा रहे हैं ना, इस वाली कैंडल का हाई इस कैंडल ने ब्रेक कर दिया। अब अगर इसको ऊपर की दिशा में जाना है तो इसको यहाँ से निकलना पड़ेगा ना, और अगर नहीं जाना है तो ये जो मदर कैंडल जो फॉर्मेट अभी हमने आपको बताया, अगर ऊपर की तरफ नहीं जाना तो इसे ये नीचे की तरफ ब्रेक करने की कोशिश करता है। क्या हम लोग इसे ट्रेंड आइडेंटिफाई कर सकते हैं एक दिन पहले? अगर ये स्टॉक प्रीवियस में हम देख रहे हैं कि प्राइस अपना लो तोड़ रहा है, लो तोड़ रहा है, ये लो तोड़ते हुए आया है और फिर इसने क्या किया, प्रीवियस डे की कैंडल का जस्ट इसने हाई ब्रेक कर दिया। अब अगर इसको ऊपर की तरफ निकलना है तो ये ऊपर की तरफ चला जाएगा, और अगर नीचे की तरफ निकलना है तो ये नीचे की तरफ आ जाएगा। लेकिन हमें ये देखना होगा कि जा किधर सकता है, इसकी प्रीफरेंस किधर हो सकती है, प्रोबेबिलिटी किस साइड में है स्टॉक को Trade करने की। तो हम देख रहे हैं कि प्राइस अपने प्रीवियस लोस को ब्रेक कर रहा है ना, हो सकता है कि ये एक रिट्रेसमेंट हो और यहाँ से प्राइस फिर हमारा नीचे की तरफ गिर जाए, स्टॉप लॉस ले लोगों के और फिर नीचे की तरफ गिर जाए। तो हम क्या करेंगे ना, नेक्स्ट डे के लिए हमें यहाँ से सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग ही करनी है। तो सिंपल वे में आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि प्राइस जिस जगह पर आपका खड़ा है इस वक्त, क्या वो प्रीवियस कैंडल्स के लोस को ब्रेक करते हुए आया है या फिर हाइस को ब्रेक करते हुए आया है। अगर इसने हाई को प्रोटेक्ट किया है और लोस को ही ये लगातार ब्रेक कर रहा है तो प्रोबेबिलिटीज़ आर वेरी हाई कि प्राइस आज भी अपने लो को ही ब्रेक कर सकता है, और नहीं भी अगर लो को ब्रेक करेगा तो फिर हम Trade एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। अगर वो बाई हो रहा है तो होने दो, जाने दो उसको। फिर हमारा जो भी था वो शॉर्ट का था, अगर शॉर्ट होगा तो करेंगे। ऐसा नहीं होता है कि हमने सोच लिया है कि स्टॉक नीचे गिरेगा तो वो नीचे ही गिरेगा, ऊपर नहीं जाएगा, नहीं, वो जा सकता है ऊपर, जाने दो। अगर वो ऊपर की दिशा में मूव कर रहा है तो फिर उसको करने दो, हमारे किसी काम का ही नहीं है वो। अगर वो गिरता तो ही हम Trade एग्जीक्यूट करेंगे। तो इस तरह से क्या होगा ना, धीरे धीरे करके बाकी के और वीडियोस आप देखो, उसमें तो कितनी कितने अच्छी तरह से हमने रीड करना सिखाया है, बताया, एक एक वीडियो के अंदर हम रीडिंग्स बताते हैं। अब आता है आपका एंट्री पॉइंट। एंट्री किस तरह से एग्जीक्यूट करनी होगी कि ये अगर आपका कोई डे टाइम फ्रेम का लेवल है, ये ये तो मान के चलिए हमारा डे टाइम फ्रेम का लेवल है। अब यहाँ से हम काम करते हैं, दो लाइंस ड्रॉ करते हैं और वो दोनों ही लाइंस हमारी होंगी लोअर टाइम फ्रेम की, जैसे ये एक ये हो गई और एक ये हो गई। ये डे टाइम फ्रेम के ऊपर हमने लेवल्स अपने ड्रॉ किए थे एंड अब हम यहाँ पर आ गए। देखिए सिंपल वे में ऐसे समझिए कि अगर Trade एग्जीक्यूट करना है तो एंट्री को कैसे हम लोग देखते हैं। जैसे ही आपका स्टॉक नीचे की तरफ ब्रेक होगा आप तुरंत Trade मत मार दो, यहाँ पर देख लो कि क्या कोई भी एक बेयरिश कैंडल फॉर्म हो रही है। अगर कोई एक मदर कैंडल मिल गई, कोई भी इंगल्फिंग कैंडल मिल गई, आपको शूटिंग स्टार मिल गया, जिसमें भी जिस फॉर्मेशन में आप कंफर्टेबल हो उस फॉर्मेशन का वेट करो। अगर वो बनती है और नीचे की तरफ ही ब्रेक होती तो ही Trade मारना शॉर्ट साइड की तरफ। और अगर यहाँ पर बन रही है तो एक कैंडल क्लोज हो जाए तो उससे काम नहीं चलेगा। यहाँ पर देख लो कि मदर कैंडल, इंगल्फिंग कैंडल, आपका इन्वर्टेड हैमर बन गया, अच्छा, इन्वर्टेड हैमर में क्या है ना, सिंगल कैंडल्स के फॉर्मेशंस मत लीजिएगा। वो कैंडल्स जो कि सिर्फ एक अकेले बनती हैं वो नहीं, एक से ज़्यादा फॉर्मेट्स को आप लो कि जैसे ये मदर कैंडल, इसमें दो कैंडल्स बनती है तब मदर कैंडल बनती है, या फिर ये हमारी इंगल्फिंग कैंडल है, इसमें दो कैंडल बन गई आपकी। इस तरह से मॉर्निंग स्टार हो गया है ना, ये मॉर्निंग स्टार बन गया। तो दो से तीन कैंडल्स आपकी बन रही हैं या इवनिंग स्टार है। इस तरह के फॉर्मेट्स को लो, ट्रेड एग्जीक्यूट करो, आप देख लेना आपको मज़ा आ जाएगा ट्रेड करके। जितनी भी चीज़ें हम बोल रहे हैं ना, सिर्फ बातें नहीं है, लाइव मार्केट में इसके थ्रू हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं और इसी के थ्रू ही हम ट्रेड अपना एग्जीक्यूट करेंगे। ये सब छोटी छोटी चीज़ें हैं, आप, आप प्रैक्टिस तो करके देखो एक बार, बस इस मूड में आ जाओ कि अभी सीखना है बस, आप बहुत अच्छा कर ले जाओगे, बहुत अच्छा कर ले जाओगे। मार्केट बहुत अच्छी तरह से सिखाती है। यहाँ पर सिर्फ पैसा लिया ही नहीं जाता, पैसा बनता है। बस माइंडसेट वो हो। रोज़ थोड़ी ना ट्रेड एग्जीक्यूट होता है। हमने नहीं आज कोई ट्रेड एग्जीक्यूट किया, कल हमने किया था दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमको हुआ था, लेकिन उसके पहले क्या था, बारह तेरह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हमने पूरा टारगेट अपने निकाला। तो मार्केट कंडीशंस के ऊपर भी तो कुछ सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब आज हमें ट्रेड नहीं मिला, इसका ये मतलब थोड़ी ना कि हमको आता नहीं है। आज नहीं मार्केट अपनी कंडीशंस के अकॉर्डिंग सही लगी। कल हमने ट्रेड मारा था दो हज़ार का प्रॉफिट हुआ था, इसका मतलब थोड़ी नहीं कि हमको आता नहीं है। अरे मार्केट नहीं बनी, हम वेट कर रहे थे कि प्राइस इस टारगेट लेवल तक आए, वो आया ही नहीं, वो यहाँ से ऊपर की तरफ टर्न हो गया। अब हमको सपना थोड़ी ना रहा कि प्राइस ऊपर की तरफ निकल जाएगा। हम तो ये मान रहे हैं कि प्राइस नीचे गिरेगा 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 और यहाँ तक आ जाएगा, क्योंकि हम यही देख रहे हैं। इसके अलावा हमें और कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है। या तो हमारा स्टॉप लॉस जाएगा या तो फिर हम अपना टारगेट लेकर के निकलेंगे, क्योंकि मालूम किसी को नहीं होता है। एक लाइव सेशन हम कर रहे थे, यूट्यूब पर लाइव थे, मालूम है वहाँ पर हुआ क्या था, एग्जैक्ट हमारे टारगेट लेवल के पास से एक या दो रुपये ऊपर आकर के प्राइस सीधे निकल गया था। मतलब अगर ये हमारा टारगेट है तो प्राइस इस तरह से यहाँ पर आया और सीधे ऊपर की तरफ चला गया। मतलब पूरे दिन हमने वेट किया और तीन कैंडल में प्राइस सीधे हमारी एंट्री एंट्री पॉइंट तक आ गया। लाइव थे सभी, सब लोग लाइव थे, तो उसमें बहुत लोग बोल रहे थे निकल जाइए निकल जाइए निकल जाइए। हमें तो मालूम है ना, या तो हम स्टॉप लॉस दे देंगे या तो फिर अपना टारगेट ले लेंगे। काफ़ी लोग बोलते हैं ना कि मैनिपुलेशन होता है, ये होता है, वो किसी के पास इतना टाइम है क्या? हमने जहाँ पर अपनी सौ पचास, दो सौ या हज़ार पंद्रह सौ क्वान्टिटी मारी, वो हमारी क्वान्टिटी आकर के ले। हम इस चीज़ में बिलीव नहीं करते, हम इसको नहीं मानते। या तो एंट्री जाएगी या स्टॉप लॉस मिलेगा, हमें सिर्फ इतना ही मालूम है। प्राइस सीधे हमारा एंट्री पॉइंट के पास तक गया और सीधे फिर नीचे की तरफ गया। वो जितनी स्पीड से ऊपर गया था ना, पूरा का पूरा उसने टारगेट दिया, बहुत नीचे की तरफ गया था। लाइव एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे, यूट्यूब आप जाइए और उसमें थोड़ा सर्च करने, लाइव सेशंस में जाना, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगा। ये सब लाइव मार्केट की प्रूफ की हुई चीज़ें जिसके ऊपर हम खुद ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं। ऐसा नहीं कि इसके ऊपर हम सिर्फ बातें ही कर रहे हैं, बकवास कर रहे हैं, बस जो भी मन में आया थ्योरी बना करके हमने आप लोगों के सामने शेयर कर दी। ट्रेड एग्जीक्यूट होते हैं इसके ऊपर, डेली ट्रेड, ट्रेड एग्जीक्यूट होते हैं। प्रैक्टिस करो, बहुत अच्छा कर ले जाओगे आप। स्टॉप लॉस लगाना है, अभी जिस तरह से हमने बोला कि कोई भी फॉर्मेट आप देख रहे हो ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, हमें इस मदर कैंडल के नीचे अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, तो यहाँ पर अपनी एंट्री ले लेना और इस मदर कैंडल के ऊपर ही अपने स्टॉप लॉस लगा देना।
ठीक है, मार्केट्स को एक बार देख लेना, मार्केट की फेवर में ही ट्रेड मारना। टारगेट के लिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप टारगेट लगाओगे कैसे। आपको वन इस टू टू चाहिए, वन इस टू थ्री चाहिए। हम ये इस सिस्टम के अकॉर्डिंग हम जो आपको टारगेट देंगे वो होगा 0.5% का, ये टारगेट होगा। अगर इतना, इतना मूव आपको उसने दे दिया, 0.5 का मतलब समझ रहे हैं ना, 0.50%, 1% से हाफ, 0.5% ये टारगेट होगा। अगर इतना मिल गया ना तो मेरी तरफ से टारगेट कंप्लीट है, इतना होगा। ये इतना कम क्यों हम बोल रहे हैं, क्योंकि लाइव मार्केट में जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे तो हम सामने नहीं बैठे होंगे, आपको खुद देखना पड़ेगा वहाँ पर कैसे आप टारगेट लगा रहे हो, क्या कर रहे हो, है ना। तो इस बीच में हम आपको बहुत अपनी तरफ से हम बहुत देर तक होल्ड करने को नहीं बोलेंगे। हाँ, अगर आपको लग रहा है कि आप होल्ड कर सकते हो तो होल्ड करो, लेकिन 0.5 होगा, मेरी तरफ से टारगेट डन है। अब यहाँ पर तीन एग्जाम्पल हम आपको देंगे स्टॉक्स के। सबसे पहला है H D F C bank. H D F C bank ने देखिए क्या क्या है, ये जो रेंज हमने मार्क की इसके अंदर वॉल्यूम ज़्यादा है, इसकी देखिए 9.25 मिलियन की वॉल्यूम है और यहाँ पर 9.29 मिलियन की वॉल्यूम है, मतलब कि प्रीवियस डे से ज़्यादा की वॉल्यूम आज में आई है। अब हमने इसका प्रीवियस डे का हाई एंड लो मार्क कर लिया। इस जगह प्राइस देखिए क्या कर रहा है, ये इसका एक सपोर्ट एरिया है। सपोर्ट से प्राइस सीधे देखिए, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट, ये सपोर्ट, वापस ऊपर गया, ऊपर की तरफ गया प्राइस और नीचे की तरफ गिर गया, मतलब ये रेजिस्टेंस इसने ब्रेक किए। अब इसको अगर ऊपर की तरफ जाना है और अगर ये स्ट्रांग है तो यहाँ से इसको ऊपर निकल जाना चाहिए था, बट प्राइस हमारा सीधे यहाँ पर आ गया, आ जाना, और फिर से इसने लो ब्रेक कर दिया। अब अगर ये वीक है तो इसको फिर नीचे जाना चाहिए, बट प्राइस यहाँ से फिर सीधे ऊपर की तरफ चला गया। हाई ब्रेक करने के बाद में फिर प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया, मतलब कि ये एक कंसोलिडेशन का एरिया है। प्राइस यहाँ से ऊपर की तरफ भी जा रहा है और नीचे की तरफ भी जा रहा है। कैसे करोगे आप? सिर्फ प्रीवियस डे का हमने हाई मार्क कर लिया। अब आप एक काम करना, वॉल्यूम्स के अकॉर्डिंग हमने लेवल्स तो अपने मार्क कर लिए। जैसे ही प्राइस प्रीवियस डे के ऊपर जा रहा है, अपने एंट्री कंफर्मेशन लो, यहाँ से ट्रेड मारो, टारगेट आपका 0.5% होगा, मिल जाएगा, अचीव होगा। प्राइस यहाँ से नीचे की तरफ निकल रहा है, जैसे ही निकलता है वैसे ट्रेड मार दो, 0.5% का आपका टारगेट होगा, अचीव हो जाएगा वो। कॉन्फिडेंस के साथ बैठना, ट्रेड मार देना, रिस्क को मैनेज कर लेना बस। ऐसा नहीं है कि रिस्क कैपेसिटी आपकी 100 रुपये की है और आप ट्रेड मारो 500 का और 1000 रुपये का, फंस जाओगे पूरी तरह से। सेकेंड, दूसरा एग्जाम्पल है J S W steel. Low mark करो, हाई मार्क करो, स्टॉक देखिए कर क्या रहा है। प्राइस ने हाइज एंड लोज लगाते हुए डाउन साइड का मूवमेंट दिखाया। ये एक हाई है, सीधे नीचे की तरफ मार्केट गिर गई, यहाँ तक आई। फिर से देखिए यहाँ पर ये रुकी, इसने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। प्राइस ने गिरते गिरते कोई भी मदर कैंडल नहीं बनाई है, ये देखिए कोई भी मदर कैंडल नहीं बनी, ये पहली मदर कैंडल फॉर्म हुई है, मतलब कि ये पहला सपोर्ट बना है। इस जगह से क्या हो सकता है, प्राइस के अंदर बाइंग भी आ सकती है और प्राइस के अंदर सेलिंग भी आ सकती है। क्या एक दिन पहले हम लोग ये डिसाइड कर सकते हैं कि हमें नेक्स्ट डे इसके अंदर क्या करना, बाइंग या सेलिंग?
क्या लगता है जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर, क्योंकि प्राइस ने किया क्या है, अपने प्रीवियस कई दिनों का सपोर्ट ब्रेक किया है, ये देख रहे हैं, या फिर आप ये वाला पॉइंट देखो, ये एरिया कौन सा है, ये इसका सपोर्ट पॉइंट है, यहाँ से इसने सपोर्ट लिया। अब क्या हो सकता है कि इसी जगह से, ये इसका रेजिस्टेंस एरिया है, ये वाला पॉइंट यहाँ से ऊपर की तरफ गया और फिर ये नीचे गिर गया, अगेन ये सपोर्ट पर है। क्या हो सकता है, आज इसने एक गैप अप ओपनिंग दी एंड गैप अप ओपनिंग के बाद में हमें लग रहा है कि ये हो रहा है स्ट्रॉन्ग, इसके अंदर करना बाई। कल के दिन जे एस डब्ल्यू स्टील के अंदर आप बाई करोगे, सिर्फ और सिर्फ बाई करोगे, सेलिंग मत करना। जैसे प्राइस 725 के ऊपर निकले, जैसे 725 के ऊपर निकले आप यहाँ से बाई कर लेना, 0.5% का टारगेट अचीव हो जाएगा। एनालिसिस करना, स्टॉप लॉस लगाना, टारगेट 0.5% का रहेगा, वो अचीव हो जाएगा। कॉन्फिडेंस के साथ में Trade एग्जीक्यूट करना। एच सी एल टेक के अंदर भी देखिए हमने हाई एंड लोज दोनों मार्क कर रखे हैं। प्राइस का ये एक अपना रेजिस्टेंस पॉइंट है। अगर एच सी एल टेक ने अपना ये हाई ब्रेक कर दिया, आप Trade मार दीजिएगा इसमें ऊपर की तरफ, और अगर लो ब्रेक कर दो तो फिर नीचे की तरफ Trade मार देना। हाई एंड लो दोनों तरफ का व्यू बना करके रखो, क्योंकि ये इसका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है ये वाला। अभी मार्केट में थोड़ा सा कंसोलिडेशन आपको दिख सकती है क्योंकि बजट सेशंस हैं, है ना, यहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। गड़बड़ इन द सेंस कि प्राइस आपका साइड में भी हो सकता है। और बात है आईटी सेक्टर की, तो दोनों साइड का व्यू बना करके चलो। प्राइस हाई ब्रेक कर देना, आप मार देना Trade, और अगर प्राइस आपका नीचे की तरफ निकल रहा तो फिर यहाँ से आप नीचे की दिशा में Trade मार देना और टारगेट आप रखोगे 0.5। देखिए हम इतना कम टारगेट इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि जब आप Trade एग्जीक्यूट करोगे तो हम आपके बगल में, आपके पास में नहीं बैठे होंगे, तो मेरी तरफ से जो टारगेट रहे उसमें बहुत बड़ा रिस्क नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा देर तक हम नहीं बोलेंगे आपसे कि आप रिस्क लेकर के बैठे रहो। हम पर्सनली जितने Trade एग्जीक्यूट करते हैं तो उसमें टारगेट हमारे 1%, 1.5% के होते हैं, या क्लास वगैरह में भी बताते हैं तो इतने ही होते हैं। लेकिन जब बात हम इस तरह से पब्लिक, पब्लिक प्लेटफॉर्म पर कर रहे हैं तो आपकी Trade एग्जीक्यूट करने का तरीका क्या है, स्टॉप लॉस आपका क्या है, वो हम नहीं जानते। इस वजह से हम यहाँ पर स्टॉप लॉस आपको कम बता रहे हैं, है ना, कम है लेकिन मिल जाएंगे, इतना श्योर है, क्योंकि जो स्टॉक हम निकाल के आपको कल के लिए दे रहे हैं ना तीन, ये भी काम करेंगे। और इसके बाद में हम कोशिश करेंगे एक एक वीडियो हम आपको रोज़ अपलोड करते रहें जिसमें कि आपको स्टॉक्स कल के लिए मिलते रहें। ओके, सो ये ओवरऑल अपनी एनालिसिस थी एंड कोशिश हमने की है कि आज की वीडियो में आपको ये समझा दें कि अगर कल के लिए हमें स्टॉक्स निकाल रहे हैं तो कैसे हम एनालाइज करेंगे, कैसे Trade एग्जीक्यूट करेंगे, कैसे उसकी दिशा निर्धारित करेंगे। वीडियो अगर हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को ज़रूर अपना सपोर्ट दिखाइएगा। Thanks and we will meet again.